टोटल मैं आपको इस सीरीज में 15 शिफ्ट का पेपर सॉल्व कराऊंगा। आपके NTPC CBT-2 Exam में लेवल 2, लेवल 3, लेवल 5, इन तीनों लेवल को मिलाकर टोटल 15 शिफ्टों में आपका पेपर को कनेक्ट कराया गया था। अब यहाँ पर मैं इस सीरीज के थ्रू मैं इन 15 शिफ्ट का पेपर मैं आपको यहाँ पर सॉल्व कराने जा रहा हूँ। और एक चीज इंपॉर्टेंट चीज जो मैं अभी आपको बता देना चाहता हूँ, जितने भी लोग RRC GROUP-D Exam की तैयारी कर रहे हो, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ इन 15 शिफ्ट का पेपर में मैं टोटल आपको 200 प्लस क्वेश्चन कराऊंगा। और इन 200 प्लस क्वेश्चन में आपको RRC GROUP-D Exam में 20 प्लस क्वेश्चन आपको सेम पैटर्न पे आपको जरूर से देखने मिलेंगे। आप कह सकते हो ये सीरीज एक ब्रह्मास्त्र सीरीज होगा। आप सभी RRC GROUP-D Exam जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन आपको सेम पैटर्न पे जरूर से देखने मिलेंगे, ठीक है। और एक चीज और बता दूं, यहाँ पर मैं आपको पर शिफ्ट वाइज क्वेश्चन तो सॉल्व कराऊंगा, बट यहाँ पर इन 15 शिफ्टों का पेपर में मैं, मैं हर शिफ्ट का बेस्ट 15 क्वेश्चन केवल आपको सॉल्व कराऊंगा। और इस बेस्ट 15 क्वेश्चन में आपके अच्छे टाइप के क्वेश्चन होंगे और आपके मॉडरेट टाइप के क्वेश्चन कह सकते हो या ट्रिकी टाइप के क्वेश्चन कह सकते हो या फिर इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन आप कह सकते हो, ठीक है। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग भी अपने तरफ से खूब ज्यादा प्रैक्टिस कर रहे होंगे। और मैं पहले से बोलता आया हूं, जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके इस वक्त आप लोग बस प्रैक्टिस करते चलो, ठीक है। तो चलिए, मुझे केवल आप लोगों का यहाँ पर सपोर्ट चाहिए ताकि मैं इन 15 शिफ्ट का पेपर बहुत जल्द से जल्द खत्म करा दूं। 3 से 4 दिन या 5 दिन मैक्सिमम मैं इस इन 15 शिफ्ट का पेपर को यहाँ पर कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। इसका मैं एक प्लेलिस्ट भी बना दूंगा जो आपको डायरेक्ट से अगर आप बाद में भी देखोगे तो आप वहां पर से डायरेक्ट एक बार में देख सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल आज हम लोग जो पेपर यहाँ पर सॉल्व करने जा रहे हैं, ये आपका पहले दिन का पेपर है, लेवल 5 का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है, मैं आप यहाँ पर आपको सॉल्व कराने जा रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट का मैं सेशन को कंटिन्यू करता हूँ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है और काफी ज्यादा आप लोगों के कमेंट भी आ रहे थे कि NTPC CBT-2 का पेपर सॉल्व करा दो, तो इससे अच्छा मुझे नहीं लगा कि इससे कोई अच्छा आपका और उपाय होगा, ठीक है। तो चलिए फिलहाल पहला क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री का है, आप लोग इसको प्रैक्टिस के तौर पर भी ले सकते हो। पहला क्वेश्चन देखो क्या बोला, निम्न को हल करें, यानी इसको सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ पर क्या cos square 45 plus theta है, cos square 45 minus theta है। तो इसमें क्या कर सकते हैं हम लोग, आप सभी को एक प्रॉपर्टी पता होना चाहिए, साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, तो आप बोलोगे कॉस थीटा होता है। वैसे ही अगर कॉस 90 माइनस थीटा की बात करें तो ये क्या होता है, साइन थीटा होता है, होता है ना। बस इसी प्रॉपर्टी का हम लोग यहाँ पर यूज में लेंगे, क्योंकि यहाँ पर देखो कॉस का एंगल क्या है, दोनों जगह अलग है, एक प्लस में है एक माइनस में है, तो किसी को भी आप चेंज कर सकते हो। तो हम क्या कर रहे हैं, इसी को चेंज कर ले रहे हैं। तो इसके जगह पे हम इससे एक स्टेप पहले, इससे एक स्टेप पहले ऐसे लिखा हो सकता है sine square 90 minus theta, theta में क्या है आपका 45 माइनस थीटा। ध्यान से देखो, यानी साइन 90 माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, यानी इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। और फिर इसी को जब आप सॉल्व करोगे तो ये क्या आ जाएगा, साइन स्क्वायर यानी 90 में से 45 और माइनस माइनस प्लस, यानी 45 प्लस थीटा।
तो ये क्या आ गया देखो ध्यान से, ये 45 प्लस थीटा और यहाँ पर 45 प्लस थीटा, और अब आपको पता है cos square theta plus sine square theta कितना होता है, वन के बराबर होता है, यानी ऊपर न्यूमरेटर में मेरा कितना निकल के आ गया, वन निकल के आ गया, ठीक है। तो यानी ये आ गया ऊपर में वन, अब नीचे सॉल्व कर लो तो कॉसेक थर्टी कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार, साइन पैंतालीस यानी वन बाई रूट टू, तो रूट टू का square two minus sec sixty, ये क्या हो जाएगा, दो का स्क्वायर चार, तो ये दो से दो कैंसिल हो गया, यहाँ से सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, minus one by two, correct answer option number second. Clear. चलिए एक क्वेश्चन इसको ट्राई करो, जबरदस्त क्वेश्चन पूछा गया था। अब यहां पर क्या बोला था, ए किसी कार्य के 12% भाग को निर्धारित समय के 15% समय में पूरा कर सकता है। ए और बी निर्धारित समय का पूरी अवधि तक कार्य करते हैं, कार्य समय पर पूरा हो भी जाता है, तो बी कार्य कितना भाग पूरा करता है बताओ। अब देखो इस क्वेश्चन को आप जैसा चाहोगे वैसा बना सकते हो, ये क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करता है कि आप क्वेश्चन को कैसे समझे हो। आप चाहो तो रेशियो मेथड से डील कर सकते हो, चाहे परसेंटेज मेथड से डील कर सकते हो, जैसा मर्जी आपके वैसे डील कर सकते हो। यहां पर पहले क्वेश्चन को समझो। क्वेश्चन में सिंपली क्या बोला है कि ए कोई है वो किसी कार्य का 12% भाग कितने समय में कर रहा है, तो किसी पर्टिकुलर टाइम यानी किसी निर्धारित समय के 15% समय में कर रहा है, ठीक है, यानी किसी पर्टिकुलर टाइम का 15% में वो 12% काम को खत्म कर रहा है। और ए और बी निर्धारित समय तक पूरी अवधि के लिए कार्य भी करता है और कार्य समय पर पूरा हो भी जाता है। तो आपसे सिंपली यही पूछा है कि बताओ बी कार्य का कितना भाग पूरा करता है टोटल, ये आपसे पूछा है। अब इस क्वेश्चन को आप ऐसे समझ सकते हो बड़ी आसानी से कि देखो ये 15% है, 15% मतलब आप समझ रहे हो फ्रैक्शन वैल्यू में मैं आपको समझा दे रहा हूँ, 15% का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, तीन बटा बीस। इसका मतलब ये जो टोटल टाइम था कितना है, टोटल टाइम 20 मान लो, 20 में यानी ये तीन, ये तीन ही मतलब ये तीन का ही यूज किया है ए, और ये तीन मतलब ये तीन पार्ट में काम का कितना भाग कर रहा है, 12% कर रहा है कि नहीं कर रहा है, समझना मेरी बात को। ये, ये टोटल टाइम है 20, 20 में ये तीन भाग, तीन भाग का टाइम में वो कितना काम कर रहा है, 12% का काम कर रहा है। अब आपसे जब बोल ही रखा था कि ए और बी पूरा निर्धारित समय का पूरी अवधि तक के लिए काम किया है, यानी अगर ये तीन भाग में अगर 12% काम कर रहा है तो ये पूरा टोटल 20 भाग में यानी पूरा 20 में कितना काम करेगा, उस काम का कितना भाग, तो आप नहीं निकाल लोगे यूनिटरी मेथड से। आपको पता है ये 12% काम अगर वो तीन भाग में कर रहा है तो एक भाग में कितना काम कर रहा होगा, इतना कर रहा होगा, तो पूरे 20 में वो कितना काम करेगा, इसी को सॉल्व कर लेते हैं। यानी 3 से काटेंगे ये 4 बार में, यानी 4 गुना 20, यानी 80% काम वो पूरा खत्म कर देगा ए। यानी इसका मतलब जब ए अगर 80% काम खत्म कर दिया है पूरा 20, पूरा 20 का टाइम लेकर, तो इसका मतलब बी कितना काम किया होगा, 20%। आपसे यही तो पूछा था बी कार्य का कितना भाग करेगा, तो 20% correct answer option number third. आपसे क्वेश्चन में पूछता है कि ए कितना किया, तो 80%।
बात समझ रहे हो? तो ये आपको करना था, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर है सभी लोगों को? उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को समझ आया होगा। आप चाहते हो तो हंड्रेड परसेंट भी टाइम को मान सकते हो, ये आपके ऊपर है। पंद्रह परसेंट में अगर वो अगर बारह परसेंट काम कर रहा है तो पूरे हंड्रेड परसेंट में कितना काम करेगा। तो जैसे भी घुमा फिरा के करोगे तो ए आपका अस्सी परसेंट काम कर रहा है पूरे समय में, ठीक है। चले चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो। किसी घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात दे रखा है और इसके सभी किनारों का लंबाई का योगफल भी दे रखा है, तो घनाभ का पूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब आपको यानी कोई क्यूबाइड है, क्यूबाइड का लेंथ ब्रेथ हाइट का रेशियो दे रखा है चार तीन पांच के अनुपात में। अब क्या बोला है, इसके सभी किनारों की लंबाई का योगफल दे रखा है, यानी उसके सभी एजेस का सम भी दे रखा है एक सौ चौवालीस। अब आपको पता है चार ठो यानी टोटल एक घनाभ में यानी एक क्यूबाइड में कितना क्या क्या होता है, चार ठो लेंथ होगा, चार ठो ब्रेथ होगा, चार ठो हाइट होगा, यही होगा ना। बोलो क्लियर है सभी को? इसका मतलब आप सिंपली समझ लो, अगर ये लेंथ ब्रेथ हाइट का रेशियो है तो ये क्या हो जाएगा, फोर एक्स, थ्री एक्स और ये फाइव एक्स। तो ये लेंथ ब्रेथ हाइट आ गया। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, चार चार ठो सब होगा, तो चार चार को यानी चार को मैं अगर कॉमन ले लूँ तो इसके बीच में क्या होगा, प्लस, इन्हीं का तो सम आपको दे रखा है एक सौ चौवालीस के बराबर। बोलो समझ आया कि नहीं? यानी चार तीन सात, सात पाँच बारह, यानी चार गुना बारह एक्स इक्वल टू एक सौ चौवालीस। तो बारह से काटेंगे बारह बार में, चार से काटेंगे तीन बार में, यानी एक्स का मान कितना निकल गया तीन। इसका मतलब आपको पता चल गया लेंथ मेरा कितना है बारह, ब्रेथ कितना है नौ और हाइट कितना है पंद्रह। अब आप यहाँ से कुल पृष्ठ क्षेत्रफल यानी टोटल सरफेस एरिया नहीं निकाल लोगे बड़ी आसानी से, आसानी से निकाल लेंगे। तो इसको, इसको मैं यहीं पर लिख लेता हूँ, डायरेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, two times L B B H और एच एल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका बारह गुना नौ एक सौ आठ, पंद्रह गुना नौ एक सौ पैंतीस और ये आपका पंद्रह गुना बारह एक सौ अस्सी। जोड़ लेते हैं आठ पाँच तेरह, आठ तीन ग्यारह, बारह तीन चार, यानी चार सौ तेईस गुना दो कितना हो जाएगा आठ सौ छियालीस centimetre square. Correct answer option number D. चलिए मैं कैलकुलेशन इसलिए कर दे रहा हूँ ताकि चीजें सभी लोगों को समझ आ जाए। जब आपको समझ आएगा इतना कुछ, इतना करने का जरूरत नहीं है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन इसको ट्राई करो। अब यहाँ पर क्या बोला है, दो संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ का बीस गुना है तथा एलसीएम और एचसीएफ का योगफल दे रखा है आपको। अब बोला यदि संख्याओं का अंतर अगर 24 है तो संख्याओं का योगफल बताओ कितना होगा। अब इस क्वेश्चन को आप जैसा चाहो वैसा बना सकते हो। जब सिंपली अगर हमको बोल दिया है किसी संख्या का, किसी दो संख्या का एचसीएफ एल मतलब जो एलसीएम है वो एचसीएफ का 20 गुना, यानी अगर एचसीएफ अगर मैं एक्स मान लूं तो इसका मतलब एलसीएम कितना होगा, ट्वेंटी एक्स होगा। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इन दोनों का योगफल भी दे रखा है, यानी ट्वेंटी एक्स का मान भी कितना दे रखा है, पाँच सौ चार के बराबर, यानी x का मान निकल के आ जाएगा इक्कीस दो बिरालीस और आठ चौरासी, यानी चौबीस। X का मान अगर चौबीस निकल गया, इसका मतलब एच सी एफ मेरा कितना निकल के आ रहा है, चौबीस, और एलसीएम कितना निकल के आ रहा है, चार सौ अस्सी। हमसे क्या पूछा है क्वेश्चन में कि संख्याओं का योगफल बताओ, यानी समझना संख्याओं का योगफल पूछा है, तो संख्या का अगर योगफल पूछ रहा है तो अब आप इसको जैसा चाहो वैसा बना लो, आप समझते हो तो सब कुछ आप समझ लोगे कि अगर कोई भी दो संख्या का एचसीएफ अगर 24 है तो इसका मतलब वो दो संख्या क्या क्या हो सकता है, 24x 24y, बोलो यही ना वो दो संख्या होगा। और आपको पता होना चाहिए एलसीएम जो 480 होता है उसमें एक प्रोडक्ट एचसीएफ भी होता है, यानी एलसीएम में एचसीएफ का भी मल्टीपल होता है, यानी अगर आप इसको ब्रेक करोगे तो ये क्या आ जाएगा, 24 गुना 20, समझना, क्योंकि 24 तो एचसीएफ हो गया। अब इसी 20 यानी यही x और y, यानी ये मैं कहना क्या चाहता हूं, ये जो x y का जो प्रोडक्ट होगा ना, ये आपस में क्या होता है, हमेशा को प्राइम होता है, आपस में हमेशा को प्राइम, यानी सहभाज्य संख्या, मतलब समझ रहे हो ना, दोनों के बीच में एचसीएफ हमेशा वन होगा। तो अब 20 को कैसे ब्रेक करेंगे, पांच गुना चार के फॉर्म में, जिससे मेरा एचसीएफ दोनों का वन ही आएगा। तो बस अब आप समझ गए, यानी आप x और y का मान किसी को भी मान लो तो 24 गुना पाँच एक सौ बीस हो जाएगा, 24 गुना चार छियानवे हो जाएगा, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा 216, यानी करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बोलो क्लियर है? उम्मीद करता हूँ सभी लोगों को समझ आया होगा। आप अगर ऐसे समझे हो तो ठीक है, वरना आप बेसिक से भी आप जा सकते हो। अब आपको पता चल ही गया था दोनों, आपको पता है कि किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट उन्हीं दो नंबर का एलसीएम इंटू एचसीएफ के बराबर होता है, बोलो होता है ना। तो आप ऐसे भी बना सकते थे, आपके पास एचसीएफ था एलसीएम था, दोनों नंबर का वैल्यू निकाल लेते हैं, मगर यहाँ पर ध्यान देना ये वाला का यूज करना, क्योंकि एक दोनों संख्या के बीच में, दोनों संख्या के बीच में अंतर था 24 का, तो x प्लस चौबीस कर लो, समझे। तो ऐसे भी बना सकते हैं, बट लेंदी है, आप उसको वैसे समझ सकते हो, जल्दी बन जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। फिलहाल एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, इसको देखो, यदि कोई समीकरण दे रखा है तो आपसे पूछा था दोनों मूलों का गुणनफल बताओ, यानी प्रोडक्ट ऑफ रूट पूछा है। एग्जाम में आपसे दोनों मूलों का योगफल भी पूछ सकता था, यानी सम ऑफ रूट भी पूछ सकता था। तो फॉर्मूला क्या होता है आप सभी को पता होना चाहिए। जैसे कि अगर ये इक्वेशन है six y square minus thirteen y plus six equal to zero, तो आपको पता है ये वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या कहलाता है ए, वाई का कोफिशिएंट क्या कहलाता है बी, और ये कांस्टेंट टर्म क्या कहलाता है सी। तो हम लोगों को डायरेक्ट एक चीज पता है कि सम ऑफ रूट यानी दोनों मूलों का योग, इसका फॉर्मूला क्या होता है, आपको निकालने का जरूरत नहीं है मूल, ठीक है। सम ऑफ रूट क्या होता है माइनस बी बाई ए होता है। और प्रोडक्ट ऑफ रूट जो क्वेश्चन में पूछा गया था, प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या हो जाएगा आपका सी बाई ए। तो अब सी बाई ए इसका मतलब आप देख लो कांस्टेंट टर्म क्या था सिक्स, ए का मान कितना है वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट छः, तो सॉल्व करेंगे तो वन, यानी इसका आंसर आ जाएगा वन। बोलो क्लियर। चलिए एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, इसको ट्राई करो। एक निश्चित धनराशि x प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज के दर से सात वर्षों में बाईस हजार चार सौ चौरानवे हो जाता है। यदि वार्षिक साधारण ब्याज के दर पर x प्लस चार परसेंट होती है तो सात वर्षों के बाद देय धनराशि पच्चीस हजार नौ सौ सत्रह हो जाता है। तो निवेश की गई धनराशि बताओ कितनी होगी। तो सिंपली आपको पता है रेट मेरे को क्या दे रखा है, एक्स परसेंट का दे रखा है, समय दे रखा है सात साल के लिए। तो सात साल में कितना हो जा रहा है एक्स परसेंट का रेट से टोटल अमाउंट बाईस हजार चार सौ चौरानवे। अब क्या बोला है कि जब हम रेट ऑफ इंटरेस्ट में जब चार परसेंट का बढ़ोतरी कर दे रहा है, समय आपका सात साल के लिए ही है, तब आपका अमाउंट कितना हो गया पच्चीस हजार नौ सौ सत्रह। हमसे सिर्फ क्वेश्चन में पूछ रहा है कि बताओ धनराशि कितना है, तो आपको तो पता होना चाहिए साधारण ब्याज में क्या होता है। साधारण ब्याज में साधारण तरीके से ही कैलकुलेशन होता है, यानी आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले एक्स परसेंट था, अब चार परसेंट का बढ़ोतरी हो रहा है। तो मैं बोलना चाहता हूं कि ये जो चार परसेंट का बढ़ोतरी हुआ है तो टोटल कितने साल के लिए, सात साल के लिए, तो टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना निकल गया अट्ठाईस परसेंट। यानी इसी अट्ठाईस परसेंट का डिफरेंस, यही अट्ठाईस परसेंट किसके बराबर होगा, तो इनके अमाउंट के डिफरेंस के बराबर होगा। बोलो समझ आ रहा है? तो बस इसी को डिफरेंस कर लो, यानी पच्चीस हजार नौ सौ सत्रह में बाईस हजार चार सौ चौरानवे घटा दो, तो सात से चार जाएगा तीन, यहाँ से ग्यारह से नौ जाएगा, ग्यारह से नौ जाएगा दो, आठ से चार जाएगा चार, और यहाँ पाँच से दो जाएगा तीन। यानी यही अट्ठाईस परसेंट का मान आपका तीन हज़ार चार सौ तेईस, चार सौ तेईस रुपये का बराबर है। तो आपसे पूछा था प्रिंसिपल यानी हंड्रेड परसेंट का वैल्यू, अब सॉल्व नहीं कर लोगे, अब तो कैलकुलेशन है। बस याद रखना साधारण ब्याज में क्या होता है, साधारण तरीके से कैलकुलेशन होता है। तो चार से काटेंगे ये सात बार में कट जाएगा, चार से काटेंगे तो ये पच्चीस बार में कट जाएगा, सात से और काट लेते हैं तो सात चक्के अट्ठाईस और छः दो आठ सत्ते छप्पन और ये नौ, यानी फोर एट नाइन को मल्टीप्लाई कर लो पच्चीस से। अब पच्चीस से कर लेते हैं सॉल्व, तो पच्चीस नौवे कितना होता है दो सौ पच्चीस, पाँच यहाँ बाईस कैरी, पच्चीस गुना आठ दो सौ, दो सौ, दो सौ बाईस में दो फिर से बाईस कैरी, पच्चीस गुना चार, पच्चीस गुना चार सौ और सौ और बाईस एक सौ बाईस, यानी इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर है? चलिए एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, इसको भी जल्दी सॉल्व कर लो। ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर करने पर एक धनराशि एक निश्चित ब्याज के दर, एक निश्चित ब्याज के दर पर तीन वर्ष में कितना हो जा रहा है छह सौ पच्चीस, तीन वर्ष में कितना हो गया छह सौ पच्चीस, और चार वर्ष में यानी और चौथे साल में कितना हो गया छह सौ पचहत्तर। हमसे पूछा है कि वार्षिक ब्याज का दर बताओ कितना है। तो आपको कंपाउंड इंटरेस्ट में पता है कि अगर तीन साल में कोई अगर प्रिंसिपल 625 हो गया, चौथे साल में 675 हो गया, तो आपको तो पता है कि पहले साल से जो, जो देखो पहले साल से जब दूसरे साल में जब काउंट होता है पहले साल के बाद, तो दूसरा साल के लिए पहले साल का अमाउंट क्या कहलाता है, प्रिंसिपल कहलाता है। यानी ये तीसरा साल का जो भी अमाउंट है वो चौथे साल के लिए क्या कहलाएगा, प्रिंसिपल अमाउंट कहलाएगा।
तो देख लो ना टोटल इसमें अंतर कितना आ रहा है, पचास रुपए का अंतर आ रहा है। यानी इसी का हम लोग डायरेक्ट निकाल लेते हैं कि ये पचास रुपए छः सौ पच्चीस का कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है, बस हम बता देंगे, क्योंकि यही तो प्रिंसिप, यही तो आपका चौथे साल के लिए प्रिंसिपल का काम कर रहा है ना, तो यही तो चेक करके बस बताना है ब्याज दर। तो 25 से काटेंगे दो बार में, 25 से काटेंगे 25 बार में, तो 25 से काटेंगे चार बार में, यानी चार गुना दो आठ परसेंट का ब्याज दर है। Correct answer option number third. क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होता है कि ब्याज पर ब्याज आपका इंटरेस्ट काउंट होते रहता है, तो पहले साल का जो भी ब्याज आएगा वो दूसरे साल के लिए पूरा प्रिंसिपल का काम करेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो जल्दी से। अब यहाँ पर क्या बोला, आरओसी को किसी संख्या में 2.4 से गुना करना था, लेकिन इसके बजाय उसने 4.2 से गुना किया। यदि उसे प्राप्त गुणनफल पैंसठ दशमलव एक था तो उसके सही गुणनफल का रूप में क्या प्राप्त होना चाहिए था बताओ। अब क्वेश्चन में सिंपली बोला है कि 2.5, 2.4 से गुना करना था, जबकि वो कर दी किससे गुना, 4.2 से। ठीक है, यानी करना था गुना 2.4 से और कर दी है 4.2 से। यदि उसे प्राप्त गुणनफल कितना मिला, 25.1 मिला। ठीक है, यानी इससे जब गुना हुआ तो इसको मिला कितना, 65.1। तो आपसे पूछा है कि रियल जो कैलकु-, मतलब जो रियल आंसर आएगा अगर 2.4 से गुना करता तो उसको क्या प्राप्त होना था, यही आपसे पूछा है। अब आप इस क्वेश्चन को कैसे बनाओगे, आप इसको कैलकुलेशन को इजी कर सकते हो, बनाना तो वैसे ही है। कैलकुलेशन में मैं देख रहा हूँ कि ये 2.4 है और ये 4.2 है, छः का, छः का यहाँ पर दोनों जगह कॉमन आ रहा है क्योंकि 6 का मल्टीपल है, तो ये आ गया 6 अगर हम हटा दे तो ये क्या आ गया 0.4, और यहाँ से 6 हटा दे तो 0.7। बात समझना बस। अब जैसे कैलकुलेशन करने वाले वही करो, यानी अगर, यानी आप समझो, यानी x का मल्टीप्लाई 0.7 से हुआ, क्योंकि करना था 0.4 से, कर दिया 0.7 से, तो मेरे को रिजल्ट क्या मिला 65.1। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो x का मान नहीं आ जाएगा, सत्तानवे तिरसठ और तीन, ये तिरानवे निकल के आ गया। तो अब मैं इसे रियल पूछा था, रियल मान बताओ, तो यही 93 का 0.4 से जब हम गुना कर देंगे तो नहीं आ जाएगा चार तीन बारह और छत्तीस और सैंतीस, यानी सैंतीस दशमलव दो। तो आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। क्लियर। चलिए एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, इसको देखो। यहाँ पर क्या बोला है, एक निश्चित प्रतिशत वार्षिक के दर पर पांच वर्षों के लिए निवेशित एक निश्चित धनराशि का परिपक्वता पर देय धनराशि 9,800 है। समान दर पर 10 वर्षों के लिए निवेशित समान धनराशि का परिपक्वता पर देय धनराशि 12,600 है। यदि दोनों मामलों में साधारण ब्याज दिया जाता है तो वार्षिक का ब्याज दर बताओ कितना है। अब ये भी क्वेश्चन में आपसे रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा है, और यहाँ पर मैं आपको सी I S I का क्वेश्चन इसलिए कराऊंगा ज़्यादा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन फिक्स है, मतलब फिक्स है। एनटीपीसी एग्जाम में चार-चार क्वेश्चन पर शिफ्ट में पूछे गए थे, तो मुझे पूरा विश्वास है GROUP-D Exam में भी दो क्वेश्चन तो पर शिफ्ट पूछे जाएंगे ही पूछे जाएंगे। ठीक है, और अच्छे अच्छे क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, तो उस टाइप के क्वेश्चन जरूर से करके कवर, कवर करो। ठीक है, तो फिलहाल चलो यहाँ पर फिलहाल अगर इस क्वेश्चन को देखें तो यहाँ पर क्या बोला सिंपली कि पांच सालों में अमाउंट कितना हो जा रहा है, 9,800 हो गया।
दस साल में कितना हो जा रहा है, तो ये हो जा रहा है बारह हजार छह सौ हो जा रहा है। सारा काम साधारण ब्याज में हो रहा है, तो आपको पता है साधारण ब्याज में साधारण तरीके से कैलकुलेशन होता है। यानी पाँच साल में अमाउंट इतना हो गया, दस साल में इतना हो गया, यानी ये पाँच साल का जो डिफरेंस में अमाउंट का कितना डिफरेंस है, तो ये अट्ठाईस सौ का डिफरेंस है। तो प्रिंसिपल अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता तो आप आसानी से निकाल लेते, क्योंकि पाँच साल में अगर कोई प्रिंसिपल नौ हज़ार आठ सौ रुपया हो गया और ये पाँच साल में आप देखोगे तो यहाँ पर कितना दिख रहा है, अट्ठाईस सौ का जो डिफरेंस आया है इंटरेस्ट का, तो इसी इंटरेस्ट को अगर मैं इसमें से घटा दूं तो कितना आ जाएगा, सात हज़ार आ जाएगा। यानी ये हो गया सात हज़ार प्रिंसिपल। और ये पाँच साल का अगर अट्ठाईस सौ टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो एक साल का इंटरेस्ट आसानी से निकाल सकते हो, कितना, पाँच सौ साठ रुपये। तो आपसे रेट पूछा है तो पाँच सौ साठ सात हज़ार का कितना परसेंट है आप नहीं बता दोगे, जैसा चाहो वैसा सॉल्व करो, तो आठ परसेंट का, यानी correct answer option number first. Clear. चलिए एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, इसको देखो। यहाँ पर बोला है तीन और दो के अनुपात में दूध और पानी, एक द्रव की दो लीटर मात्रा को दो और तीन के अनुपात में दूध और पानी वाले एक अन्य द्रव को तीन लीटर मात्रा में मिलाया जाता है, तो नए मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात बताओ कितना होगा। तो यहाँ पर क्या पूछा है, नया मिक्सचर में दूध और पानी का रेशियो पूछा है। तो सबसे पहले देखो ये मिल्क हो गया, ये वाटर हो गया, कितना अनुपात में था, तीन और दो अनुपात में था। आपको कॉन्सेप्ट की बात करें तो आपको कॉन्सेप्ट में पता होना चाहिए, कोई भी मिक्सचर में दूध पानी चाहे कोई भी चीज जिस रेशियो में होता है वो उसी रेशियो में बाहर निकलता है और उसी रेशियो में वो उसमें रहता भी है। जैसे कि अगर इस मिक्सचर में अगर दूध और पानी का अनुपात तीन और अनुपात दो में है तो इसमें से दो लीटर निकाला गया है, ठीक है, दो लीटर निकाला गया है, तो वो दो लीटर में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा, तो इसी रेशियो में जो था, जिस रेशियो में था वो उसी रेशियो में बाहर भी निकलता है। तो इसका मतलब अगर मैं अगर आपसे पूछूं कि इसमें मिल्क कितना है दो लीटर में, तो ये कितना हो जाएगा तीन बटा पांच, यानी इसको सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा तीन दो छह, यानी वन पॉइंट टू, यानी दो लीटर में वन पॉइंट टू मिल्क था तो दूध कितना होगा, पॉइंट एट होगा। समझना, ये मिल्क हो गया, ये वाटर हो गया। नेक्स्ट वाले में क्या बोला था कि अब तीन लीटर निकाला जा रहा है, अब यहां पर जो दूध और पानी है ये हो गया दूध और ये हो गया पानी, तो ये आपका किस अनुपात में है, दो और तीन के अनुपात में है, जस्ट उल्टा। अब यहाँ पर तीन लीटर निकाला गया तो तीन लीटर भी अब उसी अनुपात में निकलेगा जिस अनुपात में था, तो ये दो बटा पांच अगर हम इसमें से सॉल्व करें तो कितना आ जाएगा, तीन दो छः, यानी यहाँ पर भी कितना हो गया वन पॉइंट टू, तो ये हो गया मिल्क, तो वाटर कितना हो जाएगा, बचा वन पॉइंट एट, क्योंकि अब की बार तीन लीटर निकाला गया था, समझ रहे हो, यानी ये पहला दो लीटर वाला द्रव निकाला गया था, यहाँ पर तीन लीटर निकाला गया, तो तीन लीटर में यहाँ पर मिल्क कितना था वन पॉइंट टू और यहाँ मिल्क कितना था वन पॉइंट टू, दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा टू पॉइंट फोर, यानी ये नया मिल्क बन गया। वाटर की बात करें तो पहले पॉइंट एट था, बाद में वन पॉइंट एट, तो ये कितना हो गया टू पॉइंट सिक्स हो गया, ये हो गया वाटर। तो आपसे नया का ही तो मिश्रण पूछा था, तो पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, यानी बारह अनुपात तेरह में होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। क्लियर है।
चलिए एक क्वेश्चन ये था, इसको देख लो जल्दी से। ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री भी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये आपका चैप्टर होने वाला है, यहाँ से भी एक से दो क्वेश्चन जरूर बनेंगे। यहाँ पर आपसे पूछा गया है, ये आपको दे रखा है, आपको इस इतना का मान पूछा है, तो आप इसको सॉल्व कर सकते हो टेन टू थीटा, और ये आपका अगर माइनस तीन को यहाँ ले आए और ये रूट थ्री को यहाँ ले आए तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा रूट थ्री। तो आपको पता है टेन टू थीटा, टेन का मान रूट थ्री कितने डिग्री पर होता है, तो सिक्सटी डिग्री पर होता है, यानी इसके जगह पर हम tan two theta equal to tan sixty degree लिख सकते हैं। अगर ये टेन टेन बराबर हो गया तो इसका मतलब टू थीटा का मान कितना है, सिक्सटी डिग्री के बराबर है, तो थीटा का मान कितना आ गया तीस डिग्री। तो यहाँ से थीटा का मान अगर तीस डिग्री पता चल गया तो यहाँ पर पुट कर दो। तो मैं इसको हटा रहा हूँ, थीटा का मान तीस डिग्री है, तो टेन सिक्सटी का मान कितना होगा one by root three. Sec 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 यहाँ पर सेक सिक्सटी का, सॉरी सेक थर्टी का, सेक थर्टी का मान कितना हो जाएगा, सेक थर्टी का मान वही होगा जो कॉस थर्टी का मान होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा two by root three minus sine thirty यानी वन बाई टू। तो सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा दो बटा तीन माइनस वन बाई दो, तो इसको सॉल्व करेंगे छः यानी वन, यानी इसका आंसर आ जाएगा one by six, correct answer option number third. एक क्वेश्चन ये पूछा गया था, फिर से देख लो ये, ये एक ही शिफ्ट में कितने सी I S I के क्वेश्चन पूछे गए, आप देख सकते हो खुद ही। यहाँ पर बोला है नौ हज़ार आठ सौ की धनराशि को दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज के दर पर एक वर्षों के लिए निवेशित किया गया, जिस पर ब्याज की गणना अर्धवार्षिक तौर पर की जाती है, तो वर्ष के अंत में देय ब्याज कितना होगा बताओ, यानी इंटरेस्ट पूछा है। अब आपको पता है रेट अगर मेरा दस परसेंट का है और समय आपको दे रखा है एक साल के लिए, ठीक है, मगर जो ब्याज का गणना होगा वो अर्धवार्षिक के तौर पर होगा, यानी हर छः छः महीना के लिए होगा। तो नया जो मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट बनेगा, क्योंकि अगर हर छः छः महीना में होगा तो हम लोग क्या करते हैं, रेट का आधा कर देंगे, यानी पाँच परसेंट नया रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा और समय का डबल कर देंगे क्योंकि दो साइकिल होगा छः छः महीने का, तो ये हो गया दो साइकिल। अब आप जैसे बनाते हो बना लो, टोटल रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा कंपाउंड इंटरेस्ट के तौर पर अगर हम पाँच परसेंट का रेट से काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो निकाल लो अंठानवे सौ का दस दशमलव पच्चीस परसेंट, तो कितना हो जाएगा दस परसेंट का मान हो जाएगा नौ सौ अस्सी और पॉइंट टू फाइव परसेंट बोले तो एक चौथाई, तो अंठानवे का एक चौथाई, क्योंकि एक परसेंट का मान नाइन्टी एट होगा तो एक चौथाई बस इसका निकाल लेंगे, तो ये कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, तो यानी चौबीस दशमलव पाँच, यानी पाँच पॉइंट चार आठ दो दस, यानी एक हज़ार चार दशमलव पाँच, यानी एक हज़ार चार, एक हज़ार साढ़े चार रुपये, यानी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको देखो, एवरेज का क्वेश्चन है और एग्जाम में एवरेज के भी जबरदस्त जबरदस्त क्वेश्चन पूछे गए थे एवरेज चैप्टर से भी। यहाँ पर क्या बोला है, फिलहाल कोई परिवार कोई परिवार वर्ष के पहले पाँच महीने में किराने के सामान पर छियालीस सौ, छप्पन सौ, अड़तालीस सौ, अड़तीस सौ और छः हज़ार रुपये खर्च करता है। किराने का सामान पर परिवार का छः महीने का औसत खर्च कितना है, पैंतालीस सौ। तो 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 पैंतालीस सौ करने के लिए परिवार को छठे महीने का कितना खर्च करना चाहिए। अच्छा तो देखो पाँच महीने का पहले दे रखा है आपको कितना, छियालीस सौ, छप्पन सौ और ये अड़तालीस सौ, एक जगह अड़तीस सौ और ये छः हजार। ये पाँच महीने में टोटल अगर आप देखोगे तो कितना, छः छः बारह बीस अट्ठाईस दो आठ ग्यारह पंद्रह बीस चौबीस, ये पाँच महीने में टोटल चौबीस हज़ार आठ सौ निवेश किया गया है। और आपसे पहले बोल दिया है कि किराने का सामान पर परिवार का छः महीनों का औसत खर्च कितना है, पैंतालीस सौ। यानी टोटल अगर इसका सम निकालोगे तो कितना हो जाएगा, छः पच्चीस तीस, छः पच्चीस तीस, छः चौका चौबीस, तीन सत्ताईस, यानी सत्ताईस हजार रुपये टोटल खर्च हो रहा था छः महीने में। तो छठे महीने का पूछ रहा है कि छठे महीने में कितने खर्च हुआ है, तो चौबीस हजार आठ सौ यानी दो सौ रुपये यहाँ कम है और दो हजार यानी बाईस सौ, यानी यही बाईस सौ रुपये छठे महीने खर्च हुए होंगे। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। चलिए अब ये क्वेश्चन आपका ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, इसको भी ट्राई कर सकते हो। क्या बोला है, किसी वृत्त की दो जीवाएं ए बी और सी डी वृत्त के बाहर स्थित बिंदु एफ पर प्रतिच्छेदित करती है। यदि ए एफ दे रखा है, बी एफ दे रखा है, सी एफ दे रखा है, तो सी डी का लंबाई बताओ कितना है। अब इस क्वेश्चन को देखो कोड इंटरसेक्ट थ्योरम से पूछा है, यहाँ से भी सुपर इंपॉर्टेंट थ्योरम है। यहाँ पर यहाँ पर अब की बार जो क्वेश्चन दिया है ना, ये आपका देखो एक्सटर्नली बाइसेक्ट कर रहा है, यानी बाहर में ये प्रतिच्छेदित कर रहा है, अंदर वाला हो या बाहर वाला हो, सबका फॉर्मूला मैं ऑलरेडी सब कर चुका है ज्योमेट्री सेक्शन वाले वीडियो में। आप एक बार देख लेना मेरा ज्योमेट्री का वीडियो, उतना मोर देन सफिशियंट होगा GROUP-D का एग्जाम के लिए। तो फिलहाल यहाँ पर देखो दो कोड है, तो ये ये दोनों दो जीवा बाहर में प्रतिच्छेदित कर रहा है, ठीक है। तो ये मान लेते हैं ये ए बी हो गया यहाँ तक, और ये मान लेते हैं ये सी डी हो गया, और ये एफ पॉइंट हो गया। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या क्या दे रखा है, ए एफ, देखो ए एफ का मान दे रखा है बारह, अब बी एफ का मान कितना दे रखा है, ध्यान से देखो, बी एफ दे रखा है चार और ए एफ दे रखा है बारह, तो इसका मतलब ए बी का मान कितना होगा, आठ होगा। क्लियर है सभी को। उसी तरीके से यहां पर आपको सी एफ, सी एफ का मान दे रखा है सोलह, हमसे सी डी का मान पूछा, यानी ये वाला मान पूछा। तो सी डी का मान अगर मैं एक्स मान लूं, अगर मैं सी डी का मान अगर एक्स मान लूं और सी एफ का मान अगर सोलह है, तो इसका मतलब ये कितना होगा, सिक्सटीन माइनस एक्स होगा। बोलो क्लियर है सभी को, सभी को क्लियर होगा। अब बस यहाँ पर कोड इंटरसेक्ट का थ्योरम लगा दो। अब ये आपको पता होना चाहिए फॉर्मूला क्या होता है। यहाँ पर अगर मैं लिखना चाहूँ तो B F into A F equal to उसी तरीके से D F into C F, बस इसी फॉर्मूला का यूज कर लो यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ अब आपका, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चार गुना बारह इक्वल टू उसी तरीके से यहाँ पर 16 माइनस एक्स और ये पूरा कितना था, 16 था, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे तो 4 से काटेंगे, ये 4 बार में, 4 से काटेंगे, ये आपका 3 बार में, तो ये x अगर वहां जाएगा तो कितना आ जाएगा, 16 में से 3 जाएगा 13, और यही x मेरा क्या था, CD, यानी CD का मान आ जाएगा 13। Correct answer option number B. Clear है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा आज का लास्ट क्वेश्चन है, जो कि मैं आप लोगों के लिए एज अ होमवर्क क्वेश्चन देता हूं, जो कि सिंप्लीफिकेशन का है, और सिंप्लीफिकेशन से 2 से 3 क्वेश्चन एकदम फिक्स है, मतलब फिक्स है। तो इसका आंसर आप मुझे आप लोग कमेंट करके बताना, देखते हैं कितने लोग इस वीडियो को या इस सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए फिलहाल इसी के साथ मैं ये वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। उम्मीद करता हूँ सेशन पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाइएगा। चैनल फर्स्ट टाइम आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फ्रेंड के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।